नमस्कार प्रिय सिंह राशि वाले, मैं हूं astrologer dr. ravi gupta और स्वागत करता हूं 1 मई से लेकर के 31 मई के मध्य का संपूर्ण मासिक राशिफल के मेरे इस विशेष कार्यक्रम में। प्रिय सिंह राशि वाले, आज मैं आपको बताऊंगा कि मई के महीने में ग्रहों की स्थितियां है इस प्रकार की कि मैं आपको यही बोलूंगा कि तुम्हारी पहचान वापस लौटने वाली है। मतलब ग्रह आपके जीवन में बहुत ही फेवर है। जैसा कि आप जानते हैं, ये जो राशिफल है चंद्र राशि पर आधारित है। आपको अपना चंद्र राशि पता है तो बिल्कुल आप इसके अनुसार देख सकते हैं, नहीं पता तो आप इस वीडियो को नाम या लग्न के अनुसार भी देख सकते हैं। दूसरी जानकारी, ये जो राशि पहले ग्रहों के गोचर के आधार पर है और ज्योतिष शास्त्र स्पष्ट तौर पे कहता है कि प्रत्येक मनुष्य के जीवन में उसकी स्वयं का कर्म, स्वयं की जन्म कुंडली में स्थित ग्रह, महादशा, अंतर्दशा और गोचर से ही मिला करके जीवन चलता है। अतः मैं ये बोलूंगा कि आप इस भविष्यवाणी को एक जनरल प्रेडिक्शन की तरफ जरूर लें और अगर आपको बेनिफिट होता है तो बहुत अच्छी बात है, अन्यथा अगर दिक्कत है तो अपनी जन्म पत्रिका विश्लेषण अवश्य कराएं ताकि आपके साथ कोई छलावा या धोखा ना हो। तो चलिए सिंह राशि वाले, सबसे पहले प्रारंभ करता हूं कर्म क्षेत्र का हाल। प्रिय सिंह राशि वाले, सबसे बड़ा मैंने बताया कि आपका जो है पहचान वापस लौटेगा। इसके पीछे रीजन ये है कि शुक्र जो आपके कर्म क्षेत्र के अधिपति हैं, शुक्र जो है भाग्य स्थान में बैठ करके केंद्र त्रिकोण राज्यों की स्थिति में तो अवश्य है, लेकिन 1 मई से बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है। 1 मई से बृहस्पति आपके कर्म क्षेत्र में आएंगे, केतु के ऑलरेडी कर्म क्षेत्र पे दृष्टि है, जिससे बनेगा नवम पंचम राजयोग और बृहस्पति बनाएगा केंद्र त्रिकोण राजयोग। और आपको प-, ये बात तो पता है कि बृहस्पति बहुत लंबे समय के लिए वृषभ राशि में रहने वाले हैं, लेकिन इस महीने से शुरुआत सिर्फ बृहस्पति के कारण नहीं है, इसके पीछे और भी एक कारण है। मतलब एक बात तो कंफर्म हो गया कि 1 मई से आप नए नौकरी व्यवसाय के लिए कोशिश कर रहे थे वो हो जाएगा। 1 मई से कोई भी इंटरव्यू या जॉब का रिजल्ट आना है आपके फेवर में होगा। 1 मई से आपके सीनियर से, पिता से तालमेल ठीक होगा। 1 मई से संतान के तरफ व्यापार में आपको सपोर्ट मिलेगा और बचा कुचा असर पूरा कर देगा शुक्र जब 19 मई से कर्म क्षेत्र में आएंगे और मालव्य योग बनाएंगे और 14 तारीख से सूर्य और बृहस्पति की युति भी हो जाएगी। मतलब ये समय आपके जीवन में कोई घर पे नहीं बैठने वाला है, सभी अपने काम में बिजी हैं और सभी को अपने काम का आइडेंटिफिकेशन के साथ अस्तित्व वापस मिलने वाला है। तो इसलिए जो भी लग रहा है कि घबरा के बैठे हुए हैं, 1 मई से शुरुआत अच्छा है, 14 मई से एक स्टेप आगे बढ़ेगा और 19 मई से आप दौड़ना चालू कर देंगे। जिनको नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन करना है, सिर्फ 10 मई तक रुक जाइए। द्वितीय और आईएएस आपकी कुंडली में भाग्य स्थान में आएगा, तो जिनको भी अपने नौकरी व्यवसाय में परिवर्तन करना है, आप ली, आपके लिए जो है 100% मैं बता देता हूं कि 10 मई के बाद बड़ा बदलाव और बेहतर बदलाव के ऑप्शन दिखेंगे। जो लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में पैसा लगा रहे हैं, अगर आपकी चर्चा मैं करूं तो आपका 10 मई से गजब का इनकम चालू होगा, जिसका शुरुआत 1 मई से हो जाएगा। लेकिन वास्तविकता तौर पे पंचमेश काल पुरुष की कुंडली में सूर्य है, तो आपके जीवन में 14 मई के बाद लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट में बड़ा लाभ होगा, लेकिन 1 मई से इसकी शुरुआत जबरदस्त होते हुए दिख जाएगी। जानते हैं कैसा रहेगा विदेश यात्रा का हाल। सीधी बात करता हूं, जैसे ही बुध जो है ये 10 मई को भाग्य स्थान में आएंगे, तो 10 मई के बाद आपके जीवन में विदेश यात्रा का संजोग बहुत बढ़ जाएगा। यानी जिनको भी विदेश जाना है या विदेशों से रिलेटेड किसी प्रकार की समस्या है, दिक्कतें हैं, लिटिगेशन है, विवाद है, वीज़ा हो, ग्रीन कार्ड हो या किसी प्रकार की भी समस्या है, तो वह सॉल्व होगा। हाँ, जिनको वीज़ा या ग्रीन कार्ड को लेकर के थोड़ी दिक्कतें हैं, आपके लिए 19 मई तक इंतजार करना पड़ सकता है। यह बेहतर है, मतलब अच्छा है। स्थानांतरण के साथ कुछ गुड न्यूज भी दिख रहा है मुझे। इनकम, जब इंसान का पहचान वापस लौटता है तो उसके कर्म और उसके धन से लौटता है। इस, इस महीने आपके जीवन में गजब का बदलाव हो रहा है। 1 मई से वृषभ राशि में जाकर के पंचम दृष्टि से द्वितीय भाव पे बृहस्पति की दृष्टि आ जाएगी। मतलब 1 मई से जहां भी आपके कुछ फंड फंसे हुए हैं फैमिली वगैरह में, वो निकलेगा। 1 मई से कोई संपत्ति वगैरह सेल नहीं हो रहा था, वह भी सेल होकर के पैसे निकलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि लोन या कर्ज में सेटलमेंट नहीं हो रहा था, तो 1 मई से वो होना चालू हो जाएगा। लेकिन जैसे ही आपकी कुंडली में आय और धन का मालिक जो है 10 मई से बुध भाग्य स्थान में आएंगे, तो प्रमोशन पदोन्नति के साथ इनकम चालू हो जाएगा। फॉरेन से भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट में जबरदस्त लाभ होगा। जैसा कि मैंने बताया लॉटरी सट्टा में भी लाभ होना चालू हो जाएगा। मतलब इस महीने 10 मई के बाद आपका बल्ले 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 है, इसलिए थोड़ा और ज्यादा एफर्ट लगाइए। अब घर में बैठे बैठे तो कुछ होगा नहीं, क्योंकि ये धरती है भाई साहब, यहाँ भगवान भी जन्म लेंगे तो उनको भी कर्म करना पड़ता है और उनके पीछे भी शत्रु पड़ते हैं और उनको भी जो है शक्ति प्रदान करके शत्रुओं का नाश करना पड़ता है। हर लोग तो एक तुच्छ मनुष्य हैं जो अपने फायदे के लिए कुछ भी कर सकते हैं, ना वो कुछ भी हो, देश हो, दुनिया हो या समाज हो, इसलिए कर्म तो करना पड़ेगा। इसके अलावा वैवाहिक जीवन की बात अगर मैं कर दूं तो देखिए आपके विवाह स्थान में शनि कंटिन्यू विराजमान है और यही कारण है कि इन दिनों वैवाहिक जीवन में अस्थिरता, डिस्टर्बेंस ये तो काफी समय से चल रहा है, लेकिन इस महीने 1 मई से जब द्वितीय भाव को बृहस्पति देखेगा तो कुछ कुछ वैवाहिक जीवन में आपकी तालमेल ठीक होनी चालू हो जाएगी, कुछ कुछ। लेकिन जैसे ही बुध का भाग्य स्थान में 10 मई से जाएगा तो 10 मई के बाद सेपरेशन में सुधार होना चालू हो जाएगा। 10 मई के बाद ससुराल पक्ष से आपके तालमेल ठीक होने चालू हो जाएंगे और बिल्कुल अगर ससुराल पक्ष में तालमेल खराब है तो वो 19 मई से चालू होगा जब शुक्र मालव्य योग बना देगा। लेकिन जिनका विवाह का रिश्ता नहीं आ रहा था वो आपके जीवन में जो है 100% मैं बताना चाहता हूं कि 10 मई से आने चालू हो जाएंगे। और अगर आप किसी से विवाह करना चाहते हैं तो वो भी ठीक हो जाएगा 100%। जीवन साथी का स्वास्थ्य वगैरह खराब है या आर्ग्यूमेंट हो रहा है तो वो सभी 10 मई से ठीक हो रहे हैं। इसीलिए हड़बड़ा करके 10 मई से पहले कोई विवाह वगैरह सेट मत करिए। अगर आपके मन में शंका है तो वो काम जरूर करिए, क्योंकि शंका जो मन में होता है वो आने वाले टाइम में किसी किसी बड़े चीजों को दिखाता है। उसी तरीके से मैं अगर बात करूं कैसा रहेगा संतान पक्ष, शिक्षा और लव लाइफ का हाल, तो विवाह के बाद अगर लव लाइफ की बात अगर मैं करूं तो जिनका लव लाइफ बिल्कुल डिस्टर्ब हुआ पड़ा था, जो चाहते थे कि प्रेम विवाह हो जाए लेकिन परिवार के लोग नहीं मानते थे, या आपको भी इस बात को लेकर के बहुत कंफ्यूजन होता था, असमंजस में होते थे कि क्या करें, 1 मई से सारी समस्याएं दूर हो जाएंगी। यानी 1 मई के बाद आपके विवाह के रिलेशनशिप आपके जीवन में ठीक होने चालू हो जाएंगे। 10 मई के बाद अगर आप किसी को पसंद करते हैं या प्रपोज कर रहे हैं तो गुड न्यूज मिलता हुआ 100% दिख, दिखेगा। और इसके अलावा जो है 19 मई के बाद लव मैरिज का चांस प्रॉपर बन जाएगा, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। लेकिन 10 मई के बाद आपके जीवन में विवाह के योग भी अच्छे बनेंगे। 10 मई के बाद वैवाहिक जीवन भी आपका ठीक हो जाएगा। 10 मई के बाद जो है love life, love to marriage मतलब प्रेम विवाह का योग बहुत ही अच्छा बनता हुआ नजर आएगा। संतान पक्ष की स्थिति कैसी है? 1 मई से आप संतान के भविष्य को लेकर परेशान हैं, तनाव मुक्त हो जाइए। 1 मई से आप संतान के करियर को लेकर परेशान हैं, तनाव मुक्त हो जाइए। आप संतान के शिक्षा को लेकर परेशान हैं, तनाव मुक्त हो जाइए। 1 मई से संतान कंसीव होने से रिलेटेड गुड न्यूज मिलना चालू हो जाएगा। 1 मई से जो है आपके जीवन में जो है कोई भी रिजल्ट है या इंटरव्यू है या बार बार पढ़ाई छूट रहा था वो ठीक होगा। साथ में आपके संतान के अच्छे जगह पे एडमिशन्स होंगे, स्वयं भी अच्छे जगह पे एडमिशन्स के चांसेस बनेंगे। हालांकि 10 मई के बाद आपको थोड़ा फ्रेंड सर्कल या लव लाइफ में ज़्यादा इन्वॉल्व अगर होते हैं तो वह इन्वॉल्वमेंट जो है वॉयलेशन पैदा कर देगा आपके शिक्षा को लेकर के। इस मैटर में थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। इसके अलावा चलिए जानते हैं कैसा रहेगा आपके जीवन में प्रॉपर्टी संपत्ति का हाल। एक बात अवश्य बताना चाहता हूं, समस्या तो था क्योंकि इन दिनों ना धन आ रहा था, पैसे भी एक जगह स्टक हुए पड़े थे और ना प्रॉपर्टी बन रहा था, जो है वो बिक नहीं रहा था। मतलब कहीं ना तो कहीं कुछ हद तक जीवन के कुछ परफेक्ट डिसीजन भी नहीं ले पा रहे थे कि क्या करें। तो मैं आपको बताना चाहता हूं, 1 मई से भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का लाभ बहुत बढ़िया बनना चालू हो जाएगा। लेकिन कोई प्रॉपर्टी में खानदानी विवाद है या ससुराल पक्ष का विवाद है, लिटिगेशन है, डिस्टर्बेंस है, तो इसके लिए आपको 19 मई तक इंतजार करना पड़ेगा। 19 मई के बाद रिश्तेदारों से पारिवारिक विवाद, ससुराल पक्ष से रिलेटेड पारिवारिक विवाद, ये सभी और पिता से या फिर कर्म क्षेत्रों से पारिवारिक लिटिगेशन दूर होगा। और हालांकि 1 मई से संपत्ति का योग बेहतर बन रहा है। स्वास्थ्य की स्थिति कैसी रहेगी? देखिए, मैं एक बात बताना चाहता हूं, निश्चित तौर में इन दिनों थोड़ा सा नेत्र और गले के रोग से परेशानियां तो चल रही हैं और पेट की समस्या, तो ये तो 10 मई से ठीक हो जाएगा। लेकिन मंगल और शनि, मंगल और राहु के अष्टम भाव में युति कंटिन्यू रहने वाली है, इसलिए थोड़ा मोड़ा हृदय से संबंधित या इसके अलावा मैं ये बोल सकता हूं कि पेट से संबंधित समस्या हो सकता है। हालांकि आप थोड़ा एक्सरसाइज वगैरह, जिम वगैरह करते हैं तो कंट्रोल में रहेगा। केस मुकदमा की स्थिति कैसी होने वाली है? केस मुकदमा में आप 10 मई के बाद विजयी हो रहे हैं। कोई वेल लेना है या किसी प्रकार का भी अथॉरिटी से रिलेटेड आपका कोई है तो आप 10 मई के बाद कोशिश कर लीजिए, आपका होना तय है। उपाय क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पर सिंह राशि वाले मैं यही बोलूंगा, पूरे महीने पहला बात तो 10 मई तक आपको जो है ओम दुम दुर्गे नमः मंत्र का जाप करना है। और पूरे महीने अगर आप चाहते हो उपाय को बेहतर बनाना तो मैं एक बात बताता हूं, आपको जो है घी का दीप भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के समक्ष अर्पित करिए पूरे महीने, और सफेद चंदन का तिलक लगाइएगा, कुछ बड़ा हो जाएगा। तो प्रिय सिंह राशि वाले, तुम्हारी पहचान वापस लौटेगी, क्योंकि मई के महीने में बहुत सारे ग्रह आपके फेवर में है, उसके अकॉर्डिंग आपको कर्म भी बहुत ज़्यादा करना पड़ेगा। तो उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से आप संतुष्ट होंगे। तो चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए astrologer dr. ravi gupta का नमस्कार। अच्छे से रहिए, धन्यवाद।